नमस्कार, VKBNews के इस खास प्रोग्राम में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। प्रदेश में गर्म राजनीतिक माहौल के बीच त्योहारों की धूम है, लेकिन एसटी कर्मी खुश नहीं। प्रदेश के कई डिपो में एसटी कर्मचारी एसटी महामंडल के राज्य सरकार में विलय करने की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। तो भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से इस्तीफे की मांग की है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री को अजित जैसे सहयोगियों के साथ सरकार चलाने के बाद मध्यावधि चुनाव का सामना करना चाहिए। इस बीच मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने देवेंद्र फडणवीस पर तंज कसा है। कहा, कुछ लोग बोल रहे हैं कि बम फोड़ने वाला हूं, तो वे बम फोड़े पर धुआं न निकलने दे, क्योंकि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है। उधर बीएमसी ने मुंबई में छठ महापर्व मनाने की अनुमति दे दी है, लेकिन कई शर्तें भी लगाई गई है। इसके अलावा महाराष्ट्र कांग्रेस के प्रभारी एच के पाटिल ने कहा कि कांग्रेस के स्थापना दिवस के अवसर पर आगामी 28 दिसंबर को कांग्रेस नेता राहुल गांधी मुंबई के शिवाजी पार्क पर एक सार्वजनिक सभा को संबोधित करेंगे। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबर और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
प्रदेश के कई डिपो में एसटी कर्मचारी एसटी महामंडल के राज्य सरकार में विलय करने की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। एसटी कर्मियों के आंदोलन को राजनीतिक दलों ने समर्थन दिया है। इस बीच प्रदेश के परिवहन मंत्री अनिल परब ने दिवाली के त्योहार में यात्रियों की असुविधा को टालने के लिए महाराष्ट्र राज्य सड़क परिवहन महामंडल के कर्मचारियों को काम पर लौटने का आह्वान किया है। परब ने कहा कि राज्य में लगभग सतासी प्रतिशत एसटी बस सेवा का काम सुचारू रूप से चल रहा है। राज्य भर में एसटी के 250 डिपो में से केवल 28 डिपो बंद है। मेरी अपील है कि एसटी के बचे हुए 13 प्रतिशत कर्मचारी से काम पर लौट आए। परब ने कहा कि एसटी कर्मचारी किसी के भड़काने की साजिश का शिकार न बने। एसटी कर्मचारी आत्महत्या जैसा कदम न उठाए। एसटी कर्मचारियों के महंगाई भत्ते को बढ़ाने, दिवाली भेंट देने और अक्टूबर महीने का वेतन बैंक खाते में जमा करने की मांग पूरी कर दी गई है। कर्मियों के विलय के बारे में नीतिगत फैसले को लेकर सरकार दिवाली के बाद विचार करेगी, लेकिन एसटी कर्मी अपने रुख पर कायम है। इससे प्रदेश के भागों में परिवहन प्रभावित हो रहा है, लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। उप मुख्यमंत्री अजित पवार से संबंधित संपत्तियों को आयकर विभाग की जब्ती की कार्रवाई के बाद राजनीतिक गलियारों में भारी बेचैनी है। समर्थक आंदोलन के मूड में हैं और आदेश का इंतजार कर रहे हैं। तो भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को अब नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए। मुख्यमंत्री को अजित जैसे सहयोगियों के साथ सरकार चलाने के बाद मध्यावधि चुनाव का सामना करना चाहिए। महाविकास आघाड़ी मंत्रिमंडल को सरकार चलाने का नैतिक आधार नहीं है, इसलिए मंत्रिमंडल को इस्तीफा दे देना चाहिए।
कोई भी व्यक्ति एक हज़ार घरों में सर्वे कर ले, लोगों की भावना सामने आ जाएगी। दूसरी तरफ प्रवर्तन निदेशालय ईडी की ओर से राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को गिरफ्तार किए जाने के बाद भाजपा के पूर्व सांसद किरीट सोमैया ने कहा है कि जेल जाने का अब अगला नंबर राज्य के परिवहन मंत्री अनिल परब का है। इस पर परब ने कहा कि सोमैया को इस तरह के बयान से क्या खुशी मिलती है, मुझे नहीं मालूम, पर मैंने ईडी के कार्यालय में जाकर उसकी नोटिस का जवाब दे दिया है। मुझे ईडी की तरफ से कोई नया नोटिस नहीं मिला है। मैं अदालत की प्रक्रिया को मानने वाला व्यक्ति हूँ। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने देवेंद्र फडणवीस के दिवाली के बाद बम फोड़ने वाले बयान पर तंज कसा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि दिवाली शुरू हो गई है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि बम फोड़ने वाला हूँ। मेरा कहना है कि बम फोड़े पर धुआं ना निकलने दे, क्योंकि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राजनीति में आलोचक होने चाहिए। हम भी इतने सालों से राकांपा की आलोचना कर रहे थे। शिवसेना प्रमुख दिवंगत बालासाहेब ठाकरे की राकांपा अध्यक्ष पवार से किस प्रकार की दोस्ती थी वह सभी लोगों को पता है। हम लोग एक दूसरे के प्रतिद्वंदी थे, लेकिन बाला साहब मुझे कहते थे कि हमें बारामती में जाकर देखना चाहिए कि शरद बाबू क्या कर रहे हैं। पवार परिवार केवल विकास पर लक्ष्य केंद्रित करके काम कर रहा है। पवार ने विकास का जो सूरज दिखाया है वह अब भी रुकने को तैयार नहीं है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बारामती राजनीति का प्रमुख केंद्र है, अब शिक्षा का भी प्रमुख केंद्र बनेगा। भाजपा का नाम लिए बिना कटाक्ष किया कि राजनीति में भी एक इंक्यूबेशन सेंटर की आवश्यकता होती है। उत्तर भारत, खासकर बिहार के प्रमुख त्योहार छठ पूजा को बीएमसी ने मुंबई में मनाने की अनुमति दे दी है। कोरोना संकट को देखते हुए छठ पूजा के लिए बीएमसी ने कई शर्तें भी लगाई हैं। इनमें कोरोना का हवाला देकर समुद्र तटों पर सामूहिक छठ पूजा की अनुमति न देना प्रमुख है। बीएमसी ने जारी सर्कुलर में कहा है कि छठ पूजा का त्योहार समुद्र, तालाब और नदी के किनारे मनाया जाता है, लेकिन मुंबई में हर महीने तेरह से चौदह हजार कोरोना मरीज मिल रहे हैं। तीसरी लहर आने की आशंका को देखते हुए लोग सीमित स्तर पर छठ पूजा का आयोजन करें। बीएमसी के अनुसार विभाग स्तर पर छठ पूजा की अनुमति होगी तथा सामाजिक संस्थाएं अपने खर्च से कृत्रिम तालाब बनवाएगी और छठ पूजा के बाद संस्था को कृत्रिम तालाबों को हटाना होगा। इसके अलावा सिर्फ श्रद्धालुओं को ही पूजा करने की अनुमति होगी। प्रशासन को ये भी ध्यान रखना होगा कि कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज ले चुके लोग ही सामूहिक छठ पूजा में शामिल हो। पूरे आयोजन स्थल को सैनिटाइज कराने तथा थर्मल स्क्रीनिंग की भी व्यवस्था हो तथा कृत्रिम तालाब पर मेडिकल टीम रहे। फूलमाला उठाने का इंतजाम भी जरूरी है। कांग्रेस के स्थापना दिवस के अवसर पर आगामी 28 दिसंबर को कांग्रेस नेता राहुल गांधी मुंबई के शिवाजी पार्क पर एक सार्वजनिक सभा को संबोधित करेंगे। डिजिटल सदस्यता अभियान की शुरुआत करते हुए महाराष्ट्र कांग्रेस के प्रभारी एच के पाटिल ने कहा कि ये बेहद पारदर्शक अभियान है। इस अभियान का मकसद कांग्रेस को मुंबई और महाराष्ट्र में फिर नंबर वन पार्टी बनाना है। डिजिटल सदस्यता मुहिम के शुभारंभ के मौके पर मुंबई कांग्रेस अध्यक्ष भाई जगताप, कार्याध्यक्ष चरण सिंह सप्रा, मुंबई के पालक मंत्री असलम शेख, पूर्व सांसद संजय निरुपम, यूथ कांग्रेस अध्यक्ष जिशान सिद्दीकी, कोषाध्यक्ष भूषण पाटिल, युवा नेता सूरज सिंह ठाकुर आदि उपस्थित थे।
इससे पहले एच के पाटिल ने महाराष्ट्र कांग्रेस मुख्यालय तिलक भवन में भी डिजिटल सदस्यता मुहिम का शुभारंभ किया। इस मौके पर मध्य प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले, कार्याध्यक्ष नसीम खान, पूर्व मंत्री चंद्रकांत हंडोरे, कोषाध्यक्ष अमरजीत सिंह मन्हास समेत बड़ी संख्या में कांग्रेस नेता, कार्यकर्ता और पदाधिकारी मौजूद थे। कांग्रेस इस अभियान को अपनी सफलता के साथ जोड़कर देख रही है।
देश में दीपोत्सव की धूम है तो राजनीतिक पैंतरेबाजी भी खूब हो रही है। उपचुनाव के नतीजों ने भाजपा को निराश किया है। क्षेत्रीय पार्टियों के प्रदर्शन से लोगों को आस की नई किरण दिख रही है। इस बीच अयोध्या नगरी अपने ही कीर्तिमान को तोड़ने के लिए आतुर है। आज राम की ये नगरी साढ़े सात लाख दियों से जगमगाएगी। उधर छत्तीसगढ़ सरकार ने राज्य भर के स्कूलों में नियमित रूप से रघुपति राघव राजाराम और वैष्णव जन तो तेने कहिए भजन पढ़ना अनिवार्य कर दिया है। तो मौसम वैज्ञानिकों ने इस साल कड़ाके की ठंड पड़ने की संभावना जताई है। उनके मुताबिक ला नीना की परिस्थितियां अपने चरम पर पहुंच गई हैं तो अगले वर्ष मार्च तक बनी रहेगी। इसके अलावा कोरोना की कराह से उबर रहे देश के कई राज्यों में अब डेंगू की चित्कार है। इसे काबू करना मुश्किल हो रहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने नौ राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में केंद्रीय टीमों को रवाना किया है। देश के इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
उनतीस विधानसभा सीट सहित तीन लोकसभा सीटों पर एक तरफा जीत किसी को नहीं मिली, मगर क्षेत्रीय पार्टियों ने अच्छा प्रदर्शन किया। इन चुनावों को एक तरह से मोदी सरकार से जोड़कर भी देखा जा रहा है। राजस्थान, हिमाचल और पश्चिम बंगाल में बीजेपी एक भी सीट नहीं जीत पाई, जबकि ये उपचुनाव मोदी सरकार के लिए एक तरह से अग्नि परीक्षा की तर्ज पर देखा जा रहा था। उम्मीद के मुताबिक प्रदर्शन न कर पाने के पीछे कई वजह है। पूरे देश में पेट्रोल डीजल की कीमतें बेहिसाब बढ़ती जा रही है। इसके साथ ही दिवाली से ठीक पहले कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर के दामों में वृद्धि कर दी गई। महंगाई एक बड़ा कारण है जो वोटर को सीधे सीधे टारगेट करता है। इसके अलावा किसान आंदोलन, बेरोजगारी, हंगर इंडेक्स भी भारत की रैंकिंग गिरना भी इन चुनावों में बड़े कारण बनकर उभरे हैं। कांग्रेस के लिए सुखद खबर यह है कि उसने अपने राज्य की सीटों में बीजेपी को सेंधमारी नहीं करने दी। वहीं महाराष्ट्र के बाहर किसी लोकसभा सीट पर शिवसेना की पहली जीत हुई है। दादरा नगर से निर्दलीय सांसद मोहन डेलकर की पत्नी कलाबेन डेलकर ने शिवसेना उम्मीदवार के रूप में जीत हासिल की। हालांकि इसे सहानुभूति की लहर के साथ भी जोड़कर देखा जा रहा है। पश्चिम बंगाल में दादागिरी चली तो राजस्थान में अंतरकलह से जूझ रही कांग्रेस को संजीवनी मिली। बिहार, असम ने भाजपा को राहत दी तो कर्नाटक ने चिंता में डाल दिया। लंका विजय और वनवास समाप्ति के बाद भगवान राम के अयोध्या वापस लौटने की खुशी के दीपोत्सव पर आज रामनगरी साढ़े सात लाख दियों से जगमगाएगी। राम की पैड़ी पर आयोजित इस भव्य दीपोत्सव कार्यक्रम में छत्तीस हजार लीटर तेल का इस्तेमाल होगा। बारह हजार वॉलंटियर आज एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाएंगे, जिसे दुनिया के कोने कोने से लोग देखेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सूबे की सत्ता संभालने के बाद पहले साल में ही यानी 2017 में ही दीपोत्सव कार्यक्रम की शुरुआत की थी। उस साल करीब एक लाख अस्सी हजार दिए जलाए गए थे। 2018 में दियों की संख्या बढ़कर तीन लाख एक हजार एक सौ बावन हो गई। इसी तरह 2019 में भी संख्या बढ़ी। इस बार पाँच लाख पचास हजार दिए जलाए गए।
2020 में पाँच लाख इक्यावन हजार दिए जले और इस साल साढ़े सात लाख दियों से पुराने सारे रिकॉर्ड तोड़े जाने हैं। इसके साथ ही योगी सरकार एक नया कीर्तिमान भी बनाएगी। रामपैड़ी के 32 घाटों पर मंगलवार को निर्धारित संख्या में 9 लाख दियों को विधिपूर्वक बिछाने का लक्ष्य पूरा कर लिया गया। दीपोत्सव का मुख्य पर्व बुधवार को मनाया जाएगा। इस दीपोत्सव के मुख्य अतिथि केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी होंगे। इस मौके पर राज्यपाल व मुख्यमंत्री समेत केन्या, वियतनाम व ट्रिनिडाड टोबैगो के राजनयिक भी मौजूद रहेंगे। छत्तीसगढ़ सरकार ने राज्य भर के स्कूलों में नियमित रूप से रघुपति राघव राजा राम और वैष्णव जन तो तेने कहिए भजन पढ़ना अनिवार्य कर दिया। इसे हालांकि राजनीतिक महत्वाकांक्षा से भी जोड़कर देखा जाने लगा है। एक आधिकारिक बयान में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के हवाले से कहा गया है कि महात्मा गांधी के दो पसंदीदा भजन छत्तीसगढ़ के स्कूलों में नियमित रूप से पढ़े जाएंगे और यह अभ्यास स्कूली छात्रों के बीच गांधी जी के मूल्यों और विचारों को विकसित करेगा। महात्मा गांधी के विचारों से राज्य के बच्चों में सामाजिक एकता और सद्भाव की भावना को मजबूत किया जाएगा। इन भजनों की मूल भावना को आत्मसात करने और उन्हें रोजमर्रा की जिंदगी में अपनाने की जरूरत है। बघेल ने कहा कि पूरे विश्व में बदलते सामाजिक राजनीतिक परिवेश में दो सूक्तों की प्रासंगिकता बढ़ी है। राष्ट्रीय एकता, सामाजिक समरसता भारत की मूल प्रकृति है और राजनीति को सेवा का माध्यम बनाना हम सबका कर्तव्य है कि हम जरूरतमंदों, पीड़ितों और वंचितों के दर्द को महसूस करें और उनकी हर संभव मदद करना सुनिश्चित करें। इस साल सितंबर में बघेल ने अधिकारियों को महात्मा गांधी की बुनियादी शिक्षाओं को पांचवी से बारहवीं कक्षा के पाठ्यक्रम में शामिल करने का निर्देश दिया था। ला नीना की वजह से इस साल सर्दी ज़्यादा ठिठुराने वाली है। मौसम विज्ञानियों के मुताबिक ला नीना की परिस्थितियां अपने चरम पर पहुंच गई है, जो अगले वर्ष मार्च तक बनी रहेंगी। इसी दौरान भारत समेत एशियाई देशों में सर्दी का मौसम आएगा। ला नीना की वजह से ठंड के सीजन में इस बार सर्द दिन यानी कोल्ड स्पेल ज़्यादा होंगे। जब तापमान सामान्य से 6 डिग्री नीचे पहुंच जाता है तो सीवियर कोल्ड डे और जब तापमान 4 डिग्री नीचे हो तो उसे कोल्ड डे कहते हैं। सामान्य रूप से औसतन जनवरी में इनकी संख्या 4 से 6 दिन प्रति माह हो सकती है। हाल के वर्षों में 2019 बीती एक सदी में दूसरा सबसे ठंडा वर्ष था, जब जनवरी में दिल्ली में 12 कोल्ड डे पड़े। हालांकि वह ला नीना वर्ष नहीं था। अनुमान है कि इस बार सर्द दिन 2019 से भी ज़्यादा होंगे। स्काईमेट के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में नवंबर दिसंबर के दौरान सामान्य से ज़्यादा समुद्री तूफान आएंगे। कनाडा, रूस, यूरोप में सामान्य से अधिक स्नो स्टॉर्म आएंगे। पश्चिमी विक्षोभ मजबूती से भारत में दाखिल होंगे और ठंडी हवाएं लाएंगे। प्रशांत महासागर में भूमध्य रेखा से ऊपर बीते चार हफ्तों से तापमान सामान्य से आधा डिग्री कम चल रहा है, जो कि इसकी चरम स्थिति है। इसका असर समूचे उत्तरी गोलार्ध पर पड़ेगा।
देश के कई राज्यों में डेंगू को काबू करना मुश्किल हो रहा है। ऐसे में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने नौ राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में केंद्रीय टीमों को रवाना किया है। विशेषज्ञों की यह टीम राज्य की टीम को तकनीकी मार्गदर्शन प्रदान करेगी। इसके लिए इन नौ राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रमुख सचिवों को पत्र भी भेजा गया है, जिसमें कहा गया है कि केंद्र द्वारा डेंगू की रोकथाम के लिए विशेषज्ञों का दल भेजने का निर्णय लिया गया है। इस दल में राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र व मच्छर जनित रोग नियंत्रण कार्यक्रम के अधिकारी शामिल है। केंद्र सरकार ने विशेषज्ञ टीम के लिए ऐसे राज्यों का चुनाव किया है जहां पर डेंगू काबू से बाहर हो रहा है। इन राज्यों में हरियाणा, पंजाब, केरल, राजस्थान, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, जम्मू व कश्मीर शामिल है। इन सभी जगह डेंगू के काफ़ी मामले सामने आ रहे हैं। देश की राजधानी दिल्ली में इस साल अभी तक 1530 डेंगू के मामले सामने आए हैं। इसमें से 1200 मामले तो सिर्फ अक्टूबर में ही सामने आए हैं, जो पिछले चार सालों में सबसे ज़्यादा है। इसी के बाद केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने स्वास्थ्य सचिव को निर्देश दिए थे कि जिन राज्यों में डेंगू का प्रकोप ज़्यादा है वहां पर केंद्रीय टीम भेजी जाए।
दुनिया भर में जारी अनेक विषम परिस्थितियों के बीच अंतरिक्ष में 30 साल पुराना हबल टेलीस्कोप एक बार फिर सुरक्षित मोड में आ गया है। उसके उपकरणों को बंद कर दिया गया है। इस बीच पाकिस्तानी पुलिसकर्मियों की हत्या करने वाले मुस्लिम कट्टरपंथी संगठन तहरीक लब्बैक के सामने इमरान खान सरकार ने घुटने टेक दिए हैं। इसे इमरान खान की बड़ी हार के रूप में देखा जा रहा है। तो आतंकी संगठन हक्कानी नेटवर्क को सबसे बड़ा झटका लगा है। उसके मुखिया सिराजुद्दीन हक्कानी के मुख्य सैन्य रणनीतिकार और काबुल के कमांडर हमदुल्ला मुखलिस की एक भीषण आत्मघाती हमले में मौत हो गई है। उधर फेसबुक ने घोषणा की है कि वह अपने फेस रिकग्निशन सिस्टम को बंद कर रहा है और अपने एक अरब से अधिक यूजर्स के फेशियल डेटा को यहाँ से हटा देगा। इस फैसले का असर करोड़ों लोगों पर पड़ सकता है। इसके अलावा तालिबान ने आदेश दिया है कि अफगान नागरिक देश के अंदर सिर्फ और सिर्फ अफगान मुद्रा का ही प्रयोग किसी भी लेन देन के लिए करेंगे। दुनिया भर को प्रभावित करने वाली इन पांच बड़ी और ताजा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहें हमारे साथ।
अंतरिक्ष में धरती की आंख कहा जाने वाला अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा का हबल टेलीस्कोप एक बार फिर से रहस्यमय बीमारी से घिर गया है। हबल टेलीस्कोप ऑफलाइन है और पिछले एक हफ्ते से सुरक्षित मोड में है। गत 14 जून को इसमें खराबी आने के बाद इसे पाँच सप्ताह के लिए सेफ मोड पर डाल दिया गया था। फिलहाल उसके वैज्ञानिक उपकरणों को बंद कर दिया गया है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के इंजीनियर आंकड़ों का विश्लेषण कर रहे हैं ताकि दिक्कत की वजहों को समझा जा सके। अभी तक नासा के हाथ कोई सफलता तो नहीं लगी है। नासा के एक प्रवक्ता ने कहा कि जांच अभी शुरुआती स्तर पर है, इसीलिए अभी यह बता पाना मुश्किल है कि खराबी की वजह क्या है। यह अंतरिक्ष में मौजूद सबसे शक्तिशाली टेलीस्कोप है। पिछले 30 साल से अंतरिक्ष में रहकर हबल ने अनगिनत खोज की है। हबल का पूरा सिस्टम वर्ष 2009 में अंतिम बार बदला गया था।
नासा ने इसे 24 अप्रैल 1990 को जब अंतरिक्ष में लॉन्च किया था, उसके एक दिन बाद इसे अपनी ड्यूटी पर तैनात किया गया था। करीब एक महीने तक वहां रहने के बाद हबल ने पहली बार अपनी आंख 20 मई 1990 को खोली और अंतरिक्ष से आसमान के हिस्से की तस्वीर भेजी। पाकिस्तानी पुलिसकर्मियों की हत्या करने वाले मुस्लिम कट्टरपंथी संगठन तहरीक ए लब्बैक के सामने इमरान खान सरकार ने घुटने टेक दिए हैं। पाकिस्तान ने संगठन टीएलपी के 2000 कार्यकर्ताओं को रिहा करने का फैसला किया है। यही नहीं, इमरान सरकार ने टीएलपी को चुनाव लड़ने की अनुमति दे दी है। टीएलपी की हिंसा और धरने से घबराई इमरान खान सरकार ने पहले कार्रवाई की गीदड़ भभक की दी, लेकिन बाद में शर्मनाक समझौता कर लिया। इमरान खान ने यह भी मांग कर ली इमरान खान ने यह भी मांग मान ली कि साद रिजवी टीएलपी के 2300 लोगों को छोड़े जाने और आतंकी निगरानी सूची में से नाम निकाले जाने का उनकी सरकार विरोध नहीं करेगी। बता दें कि टीएलपी के लोगों ने फ्रांस के पैगंबर मोहम्मद साहब के कार्टून को बनाए जाने के बाद पाकिस्तान में विरोध शुरू किया था। टीएलपी तभी से फ्रांसीसी राजदूत को निकाले जाने की मांग को लेकर प्रदर्शन करती रहती है। इमरान सरकार ने टीएलपी के प्रदर्शन में हिंसक होने के बाद उस पर बैन लगा दिया था। इमरान खान ने टीएलपी को आतंकी संगठन घोषित कर उसके मुखिया साद रिजवी को अरेस्ट कर लिया था। पाकिस्तान सरकार और टीएलपी दोनों ने कहा था कि समझौता हो गया है, लेकिन किसी भी संगठन ने इस डील का विवरण नहीं दिया था। अफगानिस्तान में तालिबान राज आने के बाद आतंकी संगठन हक्कानी नेटवर्क को सबसे बड़ा झटका लगा है। तालिबान सरकार में गृह मंत्री बने हक्कानी नेटवर्क के मुखिया सिराजुद्दीन हक्कानी के मुख्य सैन्य रणनीतिकार और काबुल के कमांडर हमदुल्ला मुखलिस की एक भीषण आत्मघाती हमले में मौत हो गई। काबुल में हुए दो जोरदार बम धमाकों और फायरिंग की घटनाओं में अब तक कम से कम 25 लोग मारे गए। बताया जा रहा है कि हमदुल्ला तालिबान के स्पेशल फोर्स बदरी ब्रिगेड का कमांडर भी था। इसी ब्रिगेड को काबुल में सुरक्षा का जिम्मा दिया गया। काबुल पर कब्जे के बाद हमदुल्ला ही सबसे पहले राष्ट्रपति अशरफ गनी के कार्यालय में घुसा था। गनी की कुर्सी पर बैठे मौलवी हमदुल्ला मुखलिस की तस्वीरें वायरल हो गई थी। तालिबानी कमांडर की मौत से हक्कानी नेटवर्क को बहुत बड़ा झटका लगा। इससे पहले हमदुल्ला पाकटिका और खोस्ट प्रांतों में तालिबान का शेडो गवर्नर रह चुका था। अभी तक इस हमले की किसी गुट ने जिम्मेदारी नहीं ली, लेकिन माना जा रहा है कि इस आत्मघाती हमले को आईएसआईएस के संगठन के आतंकियों ने अंजाम दिया। बताया जा रहा है कि बंदूकधारियों के एक समूह ने काबुल से सबसे बड़े सैन्य अस्पताल पर हमला कर अंधाधुंध फायरिंग की।
फेसबुक ने घोषणा की है कि वह अपने फेस रिकग्निशन सिस्टम को बंद कर रहा है और अपने एक अरब से अधिक यूजर्स के फेशियल डेटा को यहां से हटा देगा। फेसबुक ने कहा कि उसके दैनिक सक्रिय उपयोगकर्ताओं में से एक तिहाई से अधिक ने पहले फेस रिकग्निशन तकनीक का उपयोग करने का विकल्प चुना था, जो 600 मिलियन से अधिक अकाउंट है। फेसबुक की मूल कंपनी मेटा ने एक बयान में कहा कि यह परिवर्तन प्रौद्योगिकी के इतिहास में चेहरे की पहचान के उपयोग में सबसे बड़े बदलावों में से एक का प्रतिनिधित्व करेगा। फेसबुक के दैनिक सक्रिय उपयोगकर्ताओं में से एक तिहाई से अधिक ने हमारे चेहरा पहचान सेटिंग को चुना है और पहचाने जाने में सक्षम है और इसे हटाने का परिणाम होगा एक अरब से अधिक लोगों के व्यक्तिगत चेहरे की पहचान के टेम्पलेट को हटाना। हालांकि यह परिवर्तन स्वचालित ऑल्ट टेक्स्ट को भी प्रभावित करेगा, जो नेत्रहीन और दृष्टिबाधित लोगों के लिए इमेज विवरण बनाता है। इस परिवर्तन के बाद एएटी विवरण में फोटो में पहचाने गए लोगों के नाम शामिल नहीं होंगे, लेकिन सामान्य रूप से बाकी सब कार्य करेंगे। तालिबान ने आदेश दिया है कि अफगान नागरिक देश के अंदर सिर्फ और सिर्फ अफगान मुद्रा का ही प्रयोग किसी भी लेन देन के लिए करेंगे। इस आदेश के बाद से देश के अंदर एक और नया आर्थिक संकट खड़ा होने की संभावना है। दरअसल अफगानिस्तान के अंदर कई जगह पर लेन देन अमेरिकी डॉलर के माध्यम से किया जाता है। वहीं पाकिस्तान से सटी हुई सीमाओं में पाकिस्तानी मुद्रा यानी पाक रुपए का उपयोग किया जाता है। इस विदेशी मुद्रा के लेन देन पर प्रतिबंध लगाने के लिए तालिबान ने यह नया आदेश पारित किया। इसके तहत अफगानियों को अफगान मुद्रा का ही उपयोग करना होगा। तालिबान सरकार ने कहा कि राष्ट्रीय हित में आम नागरिक, व्यापारी, छोटे दुकानदार घरेलू व्यापार के लिए अफगान मुद्रा का ही उपयोग करेंगे। ऐसा न करने पर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और कठोर सजा भी दी जाएगी। अफगानिस्तान के अंदर गंभीर आर्थिक संकट का मुख्य कारण है कि तालिबान सरकार को मान्यता न मिलना। दरअसल किसी भी देश ने अभी तक तालिबान को कानूनी तौर पर मान्यता नहीं दी है, जिससे आर्थिक समस्या उत्पन्न हो रही है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।